Hello, welcome back to PokarAcademy. आज हम बात करेंगे डेप्रिसिएशन किस तरह से फाइंड करते हैं। कोई भी यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम है तो वहाँ पे आपको फोर टू सेवन मार्क्स के लिए यह क्वेश्चन होता है, वो चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी हो, GTU हो या कोई भी हो सकती है। उनमें आपको जनरली दो मेथड यूज़ करते हैं, एक स्ट्रेट लाइन मेथड और कांस्टेंट परसेंटेज मेथड जो एग्ज़ाम में पूछी जाती है। उनमें से जनरली ये दो मेथड आपको पूछते हैं डेप्रिसिएशन के लिए। तो देखते हैं डेटा में क्या दिया है। A machine is purchased for a one lakh assuming its life is twelve year. तो ट्वेल्व ईयर की, की लाइफ के लिए वो बना हुआ है। It's salvage value मतलब after end of the life उनकी वैल्यू कितनी रहने वाली है, ten percent of this one lakh, मतलब कि उनकी लास्ट वैल्यू जो होगी वो कहीं ना कहीं आपकी टेन थाउजेंड होगी, क्योंकि इनका टेन परसेंट आप कर दीजिएगा तो टेन थाउजेंड मिल जाएगा। अब कैलकुलेट क्या करना है, the amount of depreciation at the end of third year in tabular form by using the following method. तो फर्स्ट है straight line method, second one is constant percentage method. पहले देख लेते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड में। तो सबसे पहले क्या करना है, सी माइनस एस। सी का मतलब होता है कॉस्ट कितनी हुई आपकी, तो कॉस्ट हुई है वन लाख। एस मतलब साल्वेज वैल्यू कितनी, टेन परसेंट, तो आपको टेन थाउजेंड मिल जाएंगे। उन दोनों को डिवाइड बाय उनकी जो भी लाइफ ईयर है, ट्वेल्व ईयर की उनकी लाइफ है, तो ट्वेल्व डिवाइड कर दीजिएगा तो डी मिल जाएगा आपको। अब बात करते हैं टेबुलर फॉर्म में उनको किस तरह से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इनका मतलब क्या है, ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड का मतलब है एक साल में इतनी वैल्यू उनकी कम होती जा रही है, पर ईयर इतनी वैल्यू कम हो रही है। तो इसका मतलब क्या है, पहले साल में तो उनकी लाइफ वन लाख हो चुकी है, उनकी जो वैल्यू है ज़ीरो ईयर पर। अब फर्स्ट ईयर ख़त्म होते होते उनमें से आपको कितनी डेप्रिसिएशन कम करनी है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। तो यहाँ से आप सेवेंटी फाइव हंड्रेड माइनस कर दीजिएगा तो आपको कहीं ना कहीं ये वैल्यू मिल जाएगी। अब फिर उनमें से फिर से एक बार सेवन फाइव डबल ज़ीरो कर दीजिएगा तो कुछ ये वैल्यू मिल जाएगी। इसमें से भी आप seven five double zero minus कर दीजिएगा तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो ये टेबुलर फॉर्म तीन साल के लिए रेडी हो चुका है। अब बात करते हैं सेकंड मेथड के बारे में, कांस्टेंट परसेंटेज मेथड। अब रेट ऑफ डेप्रिसिएशन यहाँ पे पी के टर्म से हम फाइंड आउट करते हैं। पी मतलब क्या है, तो one minus S by C raise to one by N. अब यहाँ देख लीजिए क्या करना है आपको, वन बाय ट्वेल्व, यहाँ पे वन बाय ट्वेंटी नहीं है, वन बाय ट्वेल्व है। एस बाय सी कर लीजिएगा तो इनकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली पॉइंट वन के करीब करीब आपको मिल जाएगी। एस का मतलब one second, salvage value ten thousand, ये है आपका वन लाख, और डेप्रिसिएशन फर्स्ट ईयर में क्या होगा, तो फर्स्ट ईयर में इन ये जो मेथड है परसेंटेज मेथड कहते हैं उनको। तो पहले 1 लाख थी तो उनके परसेंटेज पॉइंट वन आपने निकाल लिए, तो इतनी वैल्यू उनकी कम होने वाली है 10,874। तो आपको अब आपको करना क्या है, बुक वैल्यू जब आप बात करोगे फर्स्ट ईयर के बारे में तो बुक वैल्यू क्या रह जाएगी, तो 1 लाख थी उसमें से इतना डेप्रिसिएशन हो चुका है, तो अब वैल्यू कितनी रही at the end of first year 89,125। अब बात करते हैं सेकंड ईयर के लिए, तो सेकंड ईयर के लिए इनकी वैल्यू क्या थी, जब हम स्टार्ट करते हैं सेकंड ईयर तब उनकी वैल्यू थी 89,125, तो उनके परसेंटेज हम निकाल लेते हैं तो वो मिलता है आपको nine hundred, sorry, nine thousand seventy, seven hundred one four. तो अब बुक वैल्यू फाइंड करेंगे तो ये वैल्यू थी at the end of one year, at the end of one year उनमें से इतना डेप्रिसिएशन हो चुका है तो ये वैल्यू माइनस कर दी, फिर से ये वैल्यू मिल गई। हमें थर्ड ईयर तक जाना है तो थर्ड ईयर में फिर से ये वैल्यू यहाँ आप पुट कर दीजिएगा और ये डेप्रिसिएशन हो गया आप थर्ड ईयर के लिए। तो थर्ड ईयर का डेप्रिसिएशन होता है 8,655। अब बात करते हैं बुक वैल्यू, तो ये वैल्यू थी एंड ऑफ सेकंड ईयर, तो वहाँ से आपको इतना डेप्रिसिएशन मिला थर्ड ईयर के लिए, तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी। तो कुछ इस तरह से आप नोटेट कर सकते हो इनको। ये एनुअल डेप्रिसिएशन है फर्स्ट ईयर के एंड में, सेकंड ईयर के एंड में और ये थर्ड ईयर के एंड में। अब टोटल डेप्रिसिएशन में क्या कर सकते हो आप, यहाँ पे ये लिख सकते हो क्योंकि ऊपर तो ज़ीरो ईयर है, मतलब कोई डिप्रिसिएशन इससे पहले होने वाला नहीं है। यहाँ आप क्या कर सकते हो, इन दोनों का एडिशन, यहाँ पे आप अगर चाहो तो तीनों का एडिशन कर सकते हो और यहाँ लिख सकते हो। और ये जो वैल्यू आई eight eighty nine thousand one twenty five, फिर सेवेंटी नाइन हंड्रेड थाउजेंड, फिर सेवेंटी थाउजेंड, ये वैल्यू यहाँ पे लिख लीजिएगा तो आपको 7 मार्क्स यहाँ से मिल जाएंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही कम समय में आप ये काउंट कर सकते हो। GTU के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा जो नेक्स्ट एग्जाम आने वाली है उनके लिए। तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और कोई भी डिफ़िकल्टी है या कोई भी डाउट है तो आप ऐप डाउनलोड करके वहाँ पे चैट बॉक्स में जाइए और वहाँ पे आप कोई भी डाउट पूछ सकते हो। Thank you, thank you so much for watching this video and please do subscribe the channel and share with your friends. Thank you.